नमस्कार, मेरा नाम है रोहित वर्मा और आप देख रहे हैं live cities. देखिए, महाराष्ट्र में कल तीसरी बैठक I N D I A यानी इंडिया की हुई। कोऑर्डिनेशन कमेटी का गठन हुआ, कई कमेटियों का गठन हुआ। सोशल मीडिया से लेकर किस तरीके से लोगों के बीच जाया जाए, लोगों की समस्याओं को सुना जाए। आज बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ऐलान भी कर दिया है कि वो लोगों के बीच जाएंगे, एक बड़ा मीटिंग होगा और सब कुछ बढ़िया ढंग से, अच्छे ढंग से हो चुका है। कल भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पटना पहुंचे थे। पटना एयरपोर्ट पर मीडिया के सवालों का उन्होंने जवाब दिया। अब इसको लेकर बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने साफ तौर से नीतीश कुमार की चीजों को नौटंकी बता दिया है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी साफ तौर से इंडिया की बैठक को कहते हुए तेजस्वी यादव पर पलटवार कर रहे हैं और कह रहे हैं कि परिवार और भ्रष्टाचार को बचाने के लिए इंडिया बना है, बैठक हो रही है। क्या कुछ कह रहे हैं, सबसे पहले हम आपको सुनवाते हैं नीतीश कुमार, और नीतीश कुमार के बाद आप सुनिए बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी नौटंकी बताते हुए नीतीश कुमार को किस तरीके से रिपोर्ट को सार्वजनिक करने की बात कर रहे हैं। ये वीडियो देखिए।
अरे बहुत अच्छा हुआ है और आप जानते हैं कि वहां पर तो खूब अच्छी मीटिंग हुई है और उसके बाद हर पार्टी के नेताओं को अवसर दिया गया प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहने का, वो सब हो गया। और जब लौट करके यहाँ पर आए तो आप में से कुछ लोग खड़े थे तो उनको भी हम बता दिए। बहुत अच्छा हुआ। देखिए अब मीटिंग इतनी अच्छी हो गई है कि अब मिल करके एकजुट होकर के सब लड़ेंगे और अभी पांच तरह का काम करने के लिए कमेटी बन गई है, वो सब तो करेंगे ही, लेकिन कल ही ये तय हो गया है कि बहुत जल्दी आपस में तय कर लेंगे लोग जो चुनाव लड़ने का। और आप जान रहे हैं ना, अब केंद्र सरकार को अब कर रहा है तो अब क्या क्या होने वाला है। अब न्यूज में आ रहा है कि अब उसको विधानसभा और लोकसभा सबका बड़ा अच्छा है भाई। ये सब चीज एक के साथ तो पहले होता था, अगर करना चाहते हैं तो ये काहे नहीं किए थे, जनगणना काहे नहीं किए हैं? हर दस साल पर होता था तो आप तो किए ही नहीं जनगणना। बोलिए, होना ना चाहिए था बीच में, तो नहीं किए, कहीं तक कुछ नहीं था, कुछ नहीं किए। तब क्या हो रहा है अब वो सब तो सारे लोग जितने और भी अपोजिशन के लोग हैं वो भी कल बात बात हुई है सबकी, वो कल बात करेंगे, सब कहेंगे।
Sir, one nation one election क्या आप लोग समर्थन करते हैं?
है?
वन नेशन वन इलेक्शन को क्या आप लोग समर्थन देते हैं?
अरे सुनिए ना भाई, ये तो बात होगा हाउस में।
नीतीश कुमार की सरकार और नीतीश कुमार जी की पार्टी दोनों बिहार में नौटंकी कर रही है। हम सिर्फ यह जानना चाहते हैं नीतीश कुमार जी से कि आप जो खुद पलटते रहते हैं, आप कार्यकर्ताओं से आंदोलन करा रहे हैं जातीय सर्वे के आधार पर, अरे तो आपको रोका किसने?
नीतीश बाबू, ना भाजपा ने रोका ना सुप्रीम कोर्ट ने रोका, तो ये सर्वे का रिपोर्ट जारी क्यों नहीं करते? ये सिर्फ नीतीश कुमार जी का जो चेहरा है, ये अति पिछड़ा विरोधी है। ई बी सी आयोग बनाया, एक साल से रिपोर्ट जारी नहीं किया। स्वर्ण आयोग बनाए, उसका भी रिपोर्ट जारी, एक रिपोर्ट के आधार पर कोई काम नहीं किया गया। और आज जातीय सर्वे करा रहे हैं, उसका रिपोर्ट जारी करना नीतीश कुमार नहीं चाहते हैं, इसलिए नीतीश कुमार जी पूरी तरह नौटंकी करवा रहे हैं। घमंडिया गठबंधन के लोगों ने जो कमेटी बनाई है उससे स्पष्ट हो गया कि इस देश में परिवार को बचाना है या भ्रष्टाचार को बचाना है। इस देश में जो कमेटी बनी तेरह लोगों का, वो स्पष्ट दिखता है कि चाहे तेजस्वी यादव हो, हेमंत सोरेन हो या देश के और भी विभिन्न राज्यों से लोग हों, वो स्पष्ट दिखता है कि इसमें घमंडिया गठबंधन में सिर्फ परिवार को बचाने का काम किया जा रहा है या जो उन्होंने भ्रष्टाचार किया है उसको बचाने का काम किया जा रहा है।
तो आपने देखा, एक तरफ बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार थे तो दूसरी तरफ भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी, दोनों एक दूसरे पर पलटवार करते हुए नजर आ रहे हैं। एक तरफ नीतीश कुमार कह रहे हैं कि सब कुछ बढ़िया ढंग से हो चुका है, सब कुछ अच्छे तरीके से मीटिंग में हो चुका है, हम लोग लोगों के बीच जाएंगे, कोऑर्डिनेशन कमेटी का गठन हो गया है। और इधर बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी नौटंकी बता रहे हैं और कह रहे हैं कि इस रिपोर्ट को, जो जातीय आधारित जनगणना बिहार में हुई है, उसके रिपोर्ट को सार्वजनिक कीजिए। ये परिवार और भ्रष्टाचार को बचाने के लिए इंडिया की बैठक हुई है। बहरहाल महागठबंधन किस तरीके से इसको देखती है, देखने वाली बात होगी। इस खबर में बस इतना ही। अगर आपने अब तक live cities को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्द से जल्द live cities को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।